Hello friends, welcome in Science Education. Today's topic Basic of urdu Grammar, जिसमें हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो अल्फाज जो urdu Grammar सीखते वक्त ज़्यादातर इस्तेमाल किए जाते हैं। Let's start. वाहिद एक को कहते हैं। वाहिद को English में सिंगुलर कहते हैं। जमा एक से ज़्यादा को कहते हैं। जमा को English में प्लूरल कहते हैं। मुतकल्लिम बात करने वाले को कहते हैं। इस मिसाल में ज़ैद बात कर रहा है, गुफ्तगू कर रहा है, इसीलिए ज़ैद मुतकल्लिम है। मुतकल्लिम को English Grammar में फर्स्ट पर्सन कहते हैं। हाजिर जो सामने मौजूद हो, यानी जिससे बात की जा रही हो। इस मिसाल में ज़ैद के सामने बकर मौजूद है, इसीलिए बकर हाजिर है और उसकी बातें वो सुन रहा है। हाजिर को English Grammar में सेकंड पर्सन कहते हैं। गायब जो सामने मौजूद ना हो, यानी जिसके बारे में बात की जा रही हो। इस मिसाल में ज़ैद उमर के बारे में बात कर रहा है और उमर सामने मौजूद भी नहीं है, इसलिए उमर गायब है। गायब को English Grammar में थर्ड पर्सन कहते हैं। ज़माना तीन तरह का होता है। माजी गुज़रा हुआ ज़माना, जिसे English Grammar में पास्ट टेंस कहते हैं। हाल मौजूदा ज़माना, जिसे English Grammar में प्रेजेंट टेंस कहते हैं। मुस्तकबिल आइंदा ज़माना, आने वाला ज़माना, जिसे English Grammar में फ्यूचर टेंस कहते हैं। ज़ैद फुटबॉल खेल रहा है। फ़ेल काम को कहते हैं। इस मिसाल में खेलना फ़ेल है, यानी काम है। फ़ेल को English Grammar में वर्ब कहते हैं। फ़ाइल काम करने वाले को कहते हैं। इस मिसाल में ज़ैद फुटबॉल खेल रहा है, काम करने वाला ज़ैद है, इसीलिए ज़ैद को फ़ाइल कहेंगे। फ़ाइल को English Grammar में सब्जेक्ट कहते हैं। मफ़ऊल जिस पर फ़िल वाक़ हो। इस मिसाल में ज़ैद फुटबॉल से खेल रहा है, फुटबॉल पर काम वाक़ हो रहा है, इसलिए फुटबॉल मफ़ऊल है। मफ़ऊल को English Grammar में ऑब्जेक्ट कहते हैं। मुस्बत जिसे English Grammar में अफर्मेटिव कहते हैं। मुस्बत वो है जिससे किसी काम का करना या होना समझा जाए। मिसाल के तौर पर ज़ैद स्कूल जाता है, इसमें ज़ैद का स्कूल जाना मालूम हो रहा है। मनफी जिसे English Grammar में नेगेटिव कहते हैं, वो है जिससे किसी काम का ना होना या ना करना समझा जाए। मिसाल के तौर पर ज़ैद ने खाना नहीं खाया, इस मिसाल में ज़ैद का खाना नहीं खाना मालूम हो रहा है, इसीलिए ये मनफी जुमला है।
चलिए आगे, मारूफ, जिसे English Grammar में Active voice कहते हैं, वो है जिसका करने वाला मालूम हो, यानी फ़ाइल मालूम हो। जैसे ज़ैद ने खरगोश पाला, पालने वाला कौन है? ज़ैद, ये हमें मालूम है, इसीलिए ये जुमला मारूफ जुमला है। मजहूल, जिसे English Grammar में Passive voice कहते हैं, वो है जिसका करने वाला मालूम ना हो, यानी जिसका फ़ाइल हमें मालूम ना हो, काम करने वाला कौन है। जैसे ज़ैद मारा गया, इस मिसाल में ज़ैद को किसने मारा ये हमें मालूम नहीं है, इसीलिए ये जुमला मजहूल जुमला हुआ। Thank you for watching video. Subscribe Science Education channel for educational video. Best wishes for your future. Thank you.